आपने बहुत सारे वेबसाइट में देखा होगा कि एक ऑप्शन आता है नीचे एक्सेप्ट cookies का। तो होता क्या है cookies, इसको समझने के लिए हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज करो कि आप एक ई कॉमर्स वेबसाइट पे आपने अकाउंट नहीं बनाया, इसलिए लॉगिन भी नहीं किया है, और कुछ आइटम को ऐड टू कार्ट कर देते हैं, ठीक है, और पे नहीं करते हैं और ब्राउजर को क्लोज कर देते हैं। क्योंकि हमने अकाउंट नहीं बनाया, लॉगिन नहीं किया हुआ है, तो ऐड टू कार्ट में जो आइटम था वो डेटाबेस में भी स्टोर नहीं होगा और ब्राउजर से डिलीट हो जाना चाहिए अगर हम ब्राउजर को क्लोज कर देते हैं तो। बट बहुत सारे वेबसाइट में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग ब्राउजर को क्लोज कर देते हैं और दोबारा वो वेबसाइट विजिट करते हैं तो जो हमारा आइटम कार्ट में ऐड किया था वो ऑलरेडी एडेड रहता है, जबकि हमने कोई अकाउंट नहीं बनाया। तो और क्योंकि अकाउंट बना के लॉगिन नहीं किया तो डेटाबेस में भी नहीं जा सकता, क्योंकि किस नाम से स्टोर करेगा कि किसने स्टोर किया है, राइट। तो अब हम लोग ये जानते हैं कि ये कैसे होता है। तो ये होता ऐसे है कि जब भी आप कोई आइटम को ऐड टू कार्ट करते हैं तो वो वेबसाइट आइटम कार्ट के साथ साथ आपके ब्राउजर में भी स्टोर कर देता है, जिससे जब आप दोबारा ब्राउजर को उस साइट से विजिट करते हो तो उसको पता चल जाता है कि ये फलाना फलाना आइटम आपने कार्ट में ऐड किया था और उसको दोबारा से वो कार्ट में ऐड कर देता है। तो बेसिकली बात यह है कि कोई भी वेबसाइट जब आपके ब्राउजर में डेटा स्टोर करता है तो उस डेटा को हम लोग cookies कहते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि cookies कहां पे स्टोर होता है और उसको कैसे देख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे देखो ये yahoo.com है, राइट। तो अगर आपको ये देखना है कि yahoo.com ने हमारे ब्राउजर पे क्या-क्या cookies स्टोर किया है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट करोगे, ठीक है, और इसमें आपको जाना है एप्लीकेशन में। देखो यहाँ पे एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन में गए, एप्लीकेशन में जाते ही देखो यहाँ पे cookies दिखा रहा है, cookies दिखा रहा है। cookies में देखो यहाँ पे एक यूआरएल दिखा रहा है search dot yahoo dot com. इस पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो, मैं इसको थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से दिख सके। इसको थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, ये देखो। तो ये जो नेम और वैल्यू का पेयर है इसी को cookies बोलते हैं। तो देखो हमारे पास जो yahoo.com है उसने क्या किया है कि हमारे वेब ब्राउजर में उसने बहुत सारे cookies स्टोर किया। ये जो नेम और वैल्यू है ये एक cookie हो गया, जैसे प्रोमो एक cookie हो गया, सीएमपी एक cookie हो गया, ए वन एस एक cookie हो गया, ठीक है। तो देखो इतने सारे cookies इसने yahoo.com ने हमारे ब्राउजर में स्टोर किया है डेटा, ठीक है। और यहाँ पे और भी बाकी सारे पैरामीटर हैं। मेनली जो होता है वो नेम और वैल्यू है, दूसरा जो होता है वो होता है डोमेन कि किस डोमेन के लिए है, तीसरा फिर पाथ होता है, उसके बाद एक्सपायरी टाइम होता है, ठीक है, सिक्योर है या नहीं वो सारा पैरामीटर होता है। तो ये सब सब कुछ हम लोग देखेंगे। अभी फिलहाल आप ये जानो कि cookies देखने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको क्या करना पड़ता है कि डेवलपर टूल्स में आना पड़ता है, ठीक है। उसमें एप्लीकेशन में जाओ और वहां पे आपको cookies दिखेगा। cookies में क्लिक करोगे तो आपको दिख जाएगा कि किस वेबसाइट ने आपके ब्राउजर में कितना cookies स्टोर किया है, ठीक है। जैसे देखो अब मैं इसको यहाँ पे कट कर देता हूँ, बीबीसी आते हैं, बीबीसी में भी उसी तरीके से कंट्रोल शिफ्ट आई दबा के मैंने ओपन कर लिया, ठीक है।
डेवलपर टूल, और उसके बाद एप्लीकेशन में आए, cookies में आए। यहाँ पे देखो बीबीसी डॉट कॉम ने हमारे पे क्या क्या स्टोर किया है। देखो इतने सारे cookies बीबीसी ने स्टोर कर दिया है हमारे वेबसाइट पे। तो जब हम लोग जब दोबारा विजिट करेंगे ना तो वो ये सारा cookies ट्रैक करके कोई भी एक्शन ले सकता है, जैसे कि एडवर्टीजमेंट दिखाना अलग-अलग तरीके के, या ये जानना कि हम लोग कौन सा न्यूज़ ज़्यादा देखना पसंद करते हैं, तो ये सब वो यहाँ पे स्टोर कर देगा। और जब दोबारा हम लोग बीबीसी डॉट कॉम खोलेंगे तो वो ये सारी चीज़ों को रीड करके उस हिसाब से कुछ भी एक्शन ले सकता है। और सबसे मेन बात यह है कि cookies कैसे स्टोर होता है, नेम और वैल्यू पेयर। जैसे मान लो, जैसे नेम और वैल्यू पेयर का मतलब क्या हुआ कि आपका नाम क्या है, विश्वजीत। तो ये जो यहाँ पे नाम और विश्वजीत हुआ, ये हुआ नेम वैल्यू पेयर, ठीक है। तो नेम और वैल्यू, ये नेम और वैल्यू के साथ ही स्टोर होता है, राइट। आप जो डेटा स्टोर करोगे उसका एक नाम भी देना पड़ेगा कि वो डेटा क्या है। अच्छा ये देखो, पहले हम लोग अभी तक क्या कर रहे थे कि जो हमारा फाइल था JavaScript का उस पर डबल क्लिक करते थे और हमारे पास ऐसे खुल जाया करता था, तो उसी में हम लोग JavaScript वगैरह देख लेते थे, राइट। बट cookie जैसे काम नहीं करता है, क्योंकि ये डोमेन से एसोसिएटेड होता है, इसलिए आपको ये फाइल सिस्टम से अगर आप ऐसे एक्सेस करोगे तो ये एक्सेस नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, एक लोकल सर्वर चाहिए होगा। तो लोकल सर्वर, जिन लोगों को पता है कि वीएस कोड में लोकल सर्वर भी इंस्टॉल किया जा सकता है, और वो इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आना पड़ेगा। देखो यहाँ एक्सटेंशन लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे आपको टाइप करना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा लाइव सर्वर, ठीक है, लाइव सर्वर। जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे लाइव सर्वर, तो देखो यहाँ पे आ रहा है लाइव सर्वर, इस पे आप क्लिक करो तो देखो मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ठीक है। तो अगर आपका इंस्टॉल नहीं है तो यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना। और उसके बाद आपको क्या करना है, इंस्टॉल करने के बाद वीएस कोड को फिर से क्लोज करके फिर से ओपन करना है। तो जैसे ही आप ऐसा करोगे तो देखो यहाँ पे आ रहा है गो लाइव, गो लाइव का ऑप्शन आ रहा है। देखो तो अब हमारा ये जो index dot H T M L है, इस पे अगर मैं गो लाइव पे क्लिक करता हूँ तो ये ऑटोमेटिक उसको ओपन कर देगा, देखो एच टी टी पी सर्वर के साथ, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, cookies स्टोर कर सकते हैं। अगर हम लोग पहले जो ऐसे खोल रहे थे ना डबल क्लिक करके अपने फाइल पे, तो फाइल पाथ से ओपन होता है ना ये, बट इसमें cookies स्टोर नहीं कर पाएंगे, ना ही हम लोग देख पाएंगे। तो हम लोगों को क्या चाहिए था, एक लोकल सर्वर चाहिए था। हमने क्या किया, वीएस कोड में एक्सटेंशन में जाके लाइव सर्वर सर्च किया, हमें जो लाइव सर्वर मिला उसको इंस्टॉल कर लिया। वीएस कोड को रीस्टार्ट करेंगे, अपने फाइल सिस्टम में जाएंगे, index dot H T M L पे क्लिक करके इसको यहाँ पे लाइव सर्वर का ऑप्शन आएगा गो लाइव, उस पर क्लिक कर लेना है आपको। ये ऑटोमेटिक आपको एच टी टी पी के साथ ओपन हो जाएगा। अब हम लोग इससे cookies का स्टोर भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, अगर आपका cookies का सेटिंग नहीं ढंग से किया हुआ है ब्राउजर में तो हो सकता है cookies स्टोर ना हो, तो आपको सेटिंग में जाना है। देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे मेन्यू में क्लिक करना है, यहाँ पे सेटिंग पे, सेटिंग में जाने के बाद आपको कहाँ आना है, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे आना है। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे आने के बाद देखो यहाँ पे cookies एंड अदर डाटा लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करोगे। इस पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि क्या अलाउ करना है क्या नहीं करना है। तो आप जब तक सीख रहे हो तब तक के लिए अलाउ ऑल cookies कर देना, ठीक है। अलाउ ऑल cookies करो और यहाँ पे क्रॉस कर दो। अब, अब हमारा cookies क्या होगा, लोकल भी cookies स्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये तो हो गया बात cookies का कि cookies होता क्या है, करता क्या है और हम लोग किस तरीके से cookies को देख सकते हैं कि किस वेबसाइट ने क्या-क्या cookies स्टोर किया है। तो अब हम लोग देखते हैं कि cookies को कैसे Create किया जाता है या सेट किया जाता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमारा लोकल होस्ट सर्वर खुला हुआ है। अब मैं कंट्रोल शिफ्ट आई दबा के कंसोल ओपन कर लेता हूँ। कंसोल सॉरी एप्लीकेशन में चले जाते हैं हम लोग और cookies, और cookies में देखो ये हमारा यूआरएल है लोकल होस्ट का। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखो यहाँ पे एक भी cookies स्टोर नहीं है, नेम वैल्यू सब कुछ ब्लैंक है, कुछ भी नहीं है। तो देखो इसको स्टोर कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। आप JavaScript में जाओ और वहाँ पे आपको सीधा बस एक चीज़ लिखना है, document dot cookies, document dot cookies, ठीक है, cookie इक्वल टू, और यहाँ पे डबल कोट या सिंगल कोट के अंदर आप नेम वैल्यू पेयर डिफाइन कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो आइटम इक्वल टू मिल्क, ठीक है। मान लो किसी ने मिल्क ऐड किया तो आइटम इक्वल टू मिल्क, बस इतना ही, पहले अभी एक ही, ठीक है। इसको हम स्टोर करा, अभी मैंने सेव कर दिया है। अब यहाँ आके जब मैं रिफ्रेश करूंगा तो आप देखो cookies स्टोर हो गया, आइटम इक्वल टू मिल्क हो गया। यहाँ पे देखो नेम आइटम और वैल्यू मिल्क। यहाँ पे हमारा डोमेन नेम का जो पाथ है वो रहता है यहाँ पे कि किसने स्टोर किया है। अभी देखो डोमेन नेम हमारा 127.0.01 है तो अभी वो है। यहाँ पे हमारा होता है पाथ बाय डिफॉल्ट। पाथ का मतलब होता है ये कहाँ से एक्सेस किया जा सकता है, और ये है एक्सपायरी डेट कि ये कब एक्सपायर होगा, ठीक है। तो अभी के लिए क्या है कि जैसे ही सेशन एक्सपायर होगा तो ये खुद से एक्सपायर हो जाएगा। और उसी तरीके से आप यहाँ पे साइज देख सकते हो कि कितना बाइट इसने स्टोर किया है, 8 बाइट, फिर एच टी टी पी ओनली है या नहीं, सिक्योर है या नहीं, ये सारा पैरामीटर्स होता है। ये सब cookies का पैरामीटर्स होता है अलग-अलग, राइट। अब मुझे मान लो एक और cookies स्टोर करना है तो मैं क्या करूंगा, फिर से मुझे यही काम करना पड़ेगा। नीचे भी आपको मान लो एक और स्टोर करना है तो डॉक्यूमेंट डॉट cookies कर लो, cookie इक्वल टू, फिर से डबल कोटेशन के अंदर आपको नेम वैल्यू पेयर देना है। तो मान लो अभी आप लोकेशन स्टोर करना चाहते हो कि ये आदमी ने कहाँ से स्टोर किया था, तो मैं यहाँ कर देता हूँ इंडिया। ये देखो अब मैं इसको फिर से सेव कराऊंगा, जैसे ही सेव कराऊंगा आप देखो यहाँ पे मेरा लोकेशन इंडिया भी स्टोर हो गया। तो देखो अभी हमने दो cookie स्टोर करा दिया है। अब अभी जो देखो यहाँ पे एक्सपायरी डेट क्या है कि ये जैसे ही सेशन खत्म होगा, मतलब कि हम ब्राउजर वगैरह क्लोज करेंगे, ये cookies एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है, ये दोबारा अब हमें नहीं मिलेगा।
अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्सपायरी डेट कैसे फिक्स कर सकते हो। जैसे मान लो कि अगर आप चाहते हो, जैसे आज के डेट, आज का डेट क्या है, 10 तारीख है, आप चाहते हो कि 2 दिन के लिए ये cookie स्टोर हो, उसके बाद ये डिलीट हो जाए, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, एक्सपायरी डेट भी डाल सकते हो। अच्छा, उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर एक्सपायरी डेट ही है, ठीक है। ये देखो, तो यहाँ पे इतने सारे पैरामीटर्स होते हैं जो आप यहाँ पे डाल सकते हो नेम वैल्यू पेयर। पहला, एक्सपायर कब होगा, डोमेन क्या है, जो देखो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था कि डोमेन कौन से डोमेन से एक्सेस किया जा सकता है। तो बाय डिफॉल्ट अगर आप कुछ नहीं लिखते हो तो जिस डोमेन से आप सेट कर रहे हो वही डोमेन यहाँ पे लिखा जाएगा, ठीक है। पाथ, देखो यहाँ पे पाथ है, पाथ का मतलब होता है कि आपका जो अंदर फाइल डायरेक्टरी का फाइल स्ट्रक्चर है आगे बढ़ते जाते हो वो एक्सेस कर सकता है या नहीं कर सकता। तो जब बाय डिफॉल्ट स्लैश होता है तो स्लैश में क्या होता है कि वो इस डोमेन से कहीं भी एक्सेस हो सकता है, तो इसलिए इसको भी हम लोग जल्दी सेट नहीं करते। बट अगर आपको कोई स्पेसिफिक पाथ सेट करना है कि यहीं से एक्सेस हो तो वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, ठीक है। और एक्सपायरी तो अभी मैंने आपको बताया है। उसी तरीके से सिक्योर, सिक्योर ये बताता है कि आप इसको एच टी टी पी एस से एक्सेस कर रहे हो या नहीं, या करना है या नहीं। अगर आप एच टी टी पी एस से एक्सेस नहीं करोगे तो वो एक्सेस नहीं होगा, राइट। और नेम वैल्यू पेयर आपको पता ही है। तो ये सारा क्या हो गया यहाँ पे, ये सारा हो गया आपका पैरामीटर्स। तो मैं अभी आपको एक्सपायरी वाला दिखा देता हूँ पैरामीटर, बाकी तो जब आपको जरूरत पड़ेगा आप यूज कर ही लोगे, ठीक है। तो यहाँ देखो आपको क्या करना होता है, यहाँ पे जहाँ पे मिल्क आपने लिखा है, जो नेम वैल्यू पेयर खत्म किया, वहां पे सेमी कॉलन लगाना होता है और उसके बाद आपको टाइप करना होता है expiries, E X P I R E S, expiries, और फिर यहाँ पे इक्वल टू देना होता है। और इक्वल टू देकर आप क्या टाइप करोगे, जब वो एक्सपायर हो। तो एक्सपायर कब होगा ये, अगर मान लो मैंने यहाँ पे किया है थर्सडे को किया है और मैं चाहता हूँ सैटरडे को ये एक्सपायर हो जाए 12 तारीख को, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, एक्सपायरी में यहाँ पे लिखूंगा Saturday S A T comma twenty March दो हज़ार बाईस, और टाइम भी आप दे सकते हो 12 बजे एग्जैक्टली, ये देखो 12 बजे, और यूटीसी, ठीक है, टाइम, टाइम स्टैम्प यूटीसी। अब मैंने इसको सेव कर देता हूँ, ये देखो मैं इसको पहले तो बंद करता हूँ। हाँ, अब ये पूरे तरीके से दिख रहा है। अब देखो अब क्या हुआ होगा। अब देखो यहाँ पे क्या है कि मैं इसको रिफ्रेश करूंगा। अब देखो ये इसकी एक्सपायरी और इसकी एक्सपायरी दोनों को चेक करो, दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। एक सेकेंड, मैं वैल्यू नेम वैल्यू पेयर को थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, इसको यहाँ, इसको ऐसे। अब देखो ये हमारा कब एक्सपायर हो रहा है और ये हमारा कब एक्सपायर हो रहा है। ये देखो पहला वाला जो लोकेशन है वो एक्सपायर कब होगा, जब सेशन क्रॉस होगा, लेकिन दूसरा वाला तब होगा जब हमने सेट किया 20 को, देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये तब एक्सपायर होगा जब हमने सेट किया और ये तब एक्सपायर होगा जब हम क्लोज कर देंगे ब्राउजर को, राइट। उसी तरीके से आप जो हमारा बाकी भी था, डोमेन सेट करने वाला, पाथ सेट करने वाला, सिक्योर है या नहीं ये सेट करने वाला, ये भी सेट कर सकते हो।
अब हम लोग देखते हैं कि cookies को चेंज कैसे किया जा सकता है। तो मान लो कि अभी आप देखो तो हमने यहाँ पे क्या सेव किया, सिर्फ मिल्क सेव किया है। तो यहाँ पे देखो आइटम में सिर्फ मिल्क आ रहा है, यहाँ देखो आइटम में सिर्फ मिल्क आ रहा है। मैं चाहता हूँ मिल्क के साथ साथ कुछ और भी ऐड हो गया बाद में, ठीक है। तो मान लो मिल्क के बाद उसने ब्रेड भी ऐड किया है अपने ऐड टू कार्ट में, तो वो कैसे स्टोर करेंगे हम लोग, तो उसको दोबारा चेंज करना है तो आपको दोबारा JavaScript में बस वही लिख देना है। क्या लिखना है, यही सेम चीज आपको दोबारा लिखना है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे आइटम था आपका नेम, तो आइटम सेम रहना चाहिए, मिल्क और कॉमा देकर यहाँ पे ब्रेड भी कर दो, या अगर मिल्क हटाना है तो आप मिल्क हटा भी सकते हो। जैसे मान लो मिल्क हटा दिया यहाँ पे और ब्रेड कर दिया और यहाँ पे कर दिया एग्स, ठीक है, और इसको सेव करा देते हैं। अब देखो क्या होगा, अब वो मिल्क हट के वहां से ब्रेड और एग्स आ गया आइटम में, ठीक है। तो हमें यहाँ से पता चल जाएगा कि हमें उसने क्या-क्या कार्ट में ऐड किया है, ठीक है, वही चीज़ हम लोग कार्ट में ऐड करा देंगे। यहाँ पे अभी मैंने आपको दिखाने के लिए ब्रेड और एग्स किया है, वहां पे तो उसका एस के यू नंबर होगा या फिर आईडी होगा पर्टिकुलर उस आइटम का, वो स्टोर होगा, ठीक है। तो देखो मैंने आपको दिखा दिया कि सेट कैसे किया जाता है cookies, उसको चेंज कैसे किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको रीड कैसे किया जाता है cookies को। तो रीड करने के लिए आपको सिंपली लिखना है डॉक्यूमेंट डॉट cookie, ठीक है। यहाँ देखो मैं एक काम करता हूँ, इसको एक वेरिएबल में सेव कराते हैं पहले, let x equal to document dot cookie, बस आपको इतना लिखना है। अब इसको मैं क्या करता हूँ, अलर्ट करा देता हूँ ताकि अलर्ट में ही दिख जाए हमें एक्स एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमारा वही cookies आ चुका होगा। देखो लोकेशन इंडिया और आइटम ब्रेड और एग्स आ गया। हमने जितना cookie स्टोर किया था सब हमें मिल गया एक स्ट्रिंग में, यहाँ पे दिख रहा है आपको। अगर आपको कंसोल में देखना है तो आप क्या करोगे कि यहाँ पे टाइप करोगे कंसोल डॉट लॉग अलर्ट की जगह कंसोल डॉट लॉग, इसको सेव करा देते हैं। यहाँ आते हैं, रिफ्रेश करेंगे, कंसोल पे जाएंगे, यहाँ देखो हमारे पास cookies आ चुका है। लोकेशन इंडिया से एक्सेस किया गया था, आइटम क्या क्या ऐड किया गया है, ब्रेड और एग्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप रीड भी कर सकते हो cookies को, ठीक है। cookies को रीड करने के लिए बस आपको लिखना है डॉक्यूमेंट डॉट cookies. जिस वेबसाइट ने सेट किया है उसका सारा का सारा cookies आपको इस एक्स में लाके एज ए स्ट्रिंग दे देगा। उसके बाद आपको जैसे रीड करना है, जो मैनिपुलेट करना है, आप कर सकते हो। अब बात करते हैं cookies को डिलीट कैसे किया जाता है। तो डिलीट करने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप सेम नेम वैल्यू पेयर को क्या करोगे, मैं इसको हटा देता हूं यहां से, हाँ, सेम नेम वैल्यू पेयर को आप क्या करना है, जो डेट है उसको पास्ट में फिक्स कर देना है। अभी हमने 20 मार्च किया, अभी हमारा डेट है 10 मार्च। अभी मैं इसको क्या कर देता हूं, मैं इसको कर देता हूं 1 मार्च, ठीक है, क्योंकि वो पास्ट में है तो ऑटोमेटिक ये डिलीट हो जाएगा। अभी देखो ये कैसे डिलीट होगा। अ, एक सेकेंड, 1 मार्च को सैटरडे नहीं था, ट्यूसडे था, ठीक है, T U E, ठीक है। अब देखो अब क्या होगा, मैं यहाँ पे आता हूँ और हम लोग जाते हैं एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन में अगर आप cookies पे जाओगे तो सिर्फ आपको क्या दिख रहा है, लोकेशन इंडिया दिख रहा है, देख रहे हो। और यहाँ पे ये क्यों नहीं दिख रहा आइटम, क्योंकि आइटम को हमने डिलीट कर दिया। डिलीट करने का तरीका क्या है कि एक्सपायरी डेट जो है वो पास्ट का दे दो। तो हमारा डेट आज है 10 मार्च, हम लोग क्या यहाँ पे एंटर कर रहे हैं 1 मार्च, तो क्योंकि ये पास्ट का डेट था तो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा cookies.